नेटरेटेटी यूडुचन में आपको स्वागात है, यह वीडियो बीवी समस्टर वन यानी बिनोवा भा इन्वर्सिटी समस्टर वन के लिए है, बाकि आप अधर इन्वर्सिटी का स्टुडेंट है तो भी इसे देख सकते हैं, इस वीडियो में हम लोग समस्टर वन सेशन 2327 वालों के लिए AC मिल हिंदी का BBI MCQ देखेंगे यानि कि जो आपका एक्जाम पेटर ने रहेगा ठीक है दो खंडों में बटाओगा गुरूप A और गुरूप B तो गुरूप A वाला जितना सारा प्रशन रहेगा सारा प्रशन आपको यहीं से देखने को मिलेगा इसी तरह स्रे आपका प्रशन रहेगा ठीक है तो चाहिए आप कोई भी स्टुडेंट हो B.A.B.C.B. कॉम जाते जाते आप इन सभी प्रशनों क एक बार देख लीजिए ठीक है तो चलते हम लोग प्रशन को देखते हैं प्रशन हमारा है संचेपन का परधान गुन है तो इसका अंसर हो जागा संचितता आपको रटना नहीं आपको क्यों सुन लेना है संचेपन का परधान गुन है तो क्या है संचितता दूसरा प्रशन है संचेपन का भिलोम सब्द है अंसर हो जागा पल्लवन संचेपन का मतलब होता है छोटा ρूप अगला देखते हैं पाच्वा प्रश्ण हमारा है प्रारूपन को जानते हैं तो प्रारूपन को मौसोदा की नाम से भी जाना जाता है ठीक है यानिकि प्रारूपन का दूसरा नाम मौसोदा है ठीक अगला प्रश्ण देखते हैं छे नमर के प्रश्ण है भारती सविधान के के अनुसार हिंदी को तर्जा मिला हुआ है इसका सभुधान की अनुसुhr 343 में हिंदी का उलिख मिलता है राजभासा की रूप में ठिकिए तो भारते सभुधान के National Hindi क्या है राजभासा है अगला प्र conditioned है यहां पर moment होगी है ठीक से चोटी इकाई क्या है तो इसका अंसरो जागा वर्ण धस थासूद से ठीके अगला प्रश्ण देखते हैं नो नमर का प्रश्ण है हिंदी भासा की लिपी क्या है तो यह सब को पता होगा देवनागरी हिंदी भासा की लिपी क्या है देवनागरी ठीक है दस्वा प्रश्ण हमारा है पल्लवन का मुल सब्द क्या है तो पल्लवन का मुल सब्द क्या है व उसका संदी विछेत कर लेना है जिससे हम लोग यहां परती दिन का संदी विछेत कर लेते हैं परती जोड़ दिन बराबर परती दिन अब हम लोग समझते हैं उपसर्ग का क्या मतलब है ठीक है तो उपसर्ग किसी भी वर्ड की पहले लगा होता है किसी भी सब्द की पहले हम लोग देखते हैं 12 नमर का प्रश्ण है पलवन सब्द में पड़ते बताएं तो मैंने पहले पता दिया था पड़ते पुछ जुवल का संदी विछेद करें तो आपके एकजाम में एक प्रश्ण संदी विछेद से रहेगा ठीक है तो इसका अंसर हो जागा उत्जोड जुवल का संदी विछेद क्या हो जागा उत्जोड जुवल अगला प्रश्ण में देखते हैं चोदर नमबर का प्रश्ण हमारा है माता पिता में कौन सा समास है तो देखे जहां पर योजक चीन लगा होगा यानि कि जो माइनिस का चीन लगा होगा ठीक है और विलोम सब्द होगा एक दूसरे का विलोम सब्द होगा वहां पर दुवंदू समास लगा होता है क्या होता है है चंट में दोर्ट संख्यव है दंद संसर यहां दो देख सकते हैं माता पिता इसके बीच में क्या लगा है योजंक रख सकते हैं दिखोछ स्मास में कॉणसा समास पर फिर से miss typing होगी है ठीक है तो आपको question number पर ध्यान नहीं देना है आपको जल्द जल्द से प्रश्ण को देख लेना ठीक है अगला प्रश्ण हमारा है तिरभूज में कौन सा समास है तो देखे जिस समास में आपको संख्या दिखेगा ठीक है जिसे एक दो तीन चार वहाँ पर तो इसलिंग या पूलिंग सब्द से भी आपका एक कोईशन बनेगा एक्जाम में, अगला प्रश्ण देखते हैं हम लो, 16 नमर का प्रश्ण है, राम ने रोटी खाई, इसमें कौन सा कारक चीन लगा है, तो इसका आँसर हो जागा करता कारक, देखो सबसे पहलee, आपको कारक चीन याद करना पड़ेगा, तो होता है करता ने ठीक है तो यहाँ पर लगा है करता कारक ठीक है तो आसा करते हैं वीडियों अच्छा लगाँ हो ते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ठीक है आपका एक्जाम अच्छा सजाएगा Best of luck मिलते ने वीडियों तब तक के लिए धन्यवाद